एक तरफ देश भर में गौरक्षा के नाम पर गुंडागर्दी देखने को मिल रही है, वहीं Faizabad के तारून ककोली इलाके में एक ऐसी भी गौशाला है जहां गाय भूसा उपलब्ध न होने से मरने को मजबूर हो रही हैं। आपको बता दें कि गौशाला में 100 से अधिक गायें रहा करती हैं, लेकिन अब चारे के अभाव में महज 60 से 70 गाय ही रह गई हैं। गांव वालों की तरफ से कई बार इसकी जानकारी आला अधिकारी को दी गई, लेकिन गौशाला के रजिस्टर न होने की वजह से सरकार की ओर से कोई अनुदान नहीं मिल पा रहा है। गौशाला के अध्यक्ष ने रोते हुए बताया कि अगर सरकार ने गायों की जिंदगी बचाने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया तो वो खुदकुशी कर लेंगे।
भैया यहाँ हालत बहुत ख़राब है, गायें भूखे मर रही हैं। हमने तो गौशाला खोला था गाय को पालने के लिए, लेकिन हमारा कोई समाज साथ नहीं दिया, सरकार साथ नहीं दिया है। इसलिए मैं बहुत मजबूर हूँ और मेरी आंखों के सामने गायें मर जाती हैं भूखों, तो मैं जिंदा नहीं रहता हूँ, इसलिए मैं आता नहीं गौशाले में। क्या करूँ, इसलिए मुझको बहुत डर लग रही है।
परेशान
गाय को कुछ हो गया तो मैं नहीं जिंदा रहूंगा, मैं फांसी लगा लूंगा। बचा लीजिए इनको, कृपा करके सरकार को बोलिए।
क्या चाहते हैं योगी जी से?
क्या चाहते हैं सर?
योगी जी से मैं यही चाहता हूँ कि इन गायों की रक्षा हो, इनको खाना पीना मिले। हाँ, हम लोग इनकी सेवा करेंगे हमेशा।
अब तक।
अभी तक तो हम लोग भैया मांग के खिला रहे हैं, इधर उधर से भीख मांग मांग के, लेकिन हमारे पास भी कुछ नहीं बचा है। जो हमारे पास भी था वो सब हमने इसमें लगा दिया। एक रुपया।
वहीं जब इस बाबत पशु चिकित्सा के मुख्य चिकित्सा अधिकारी से बात की गई तो उन्होंने कहा कि अगर गौशाला रजिस्टर होती तो उसके लिए सरकार की तरफ से सहयोग करवाया जाता, लेकिन सवाल ये उठता है कि जब सरकार गायों की रक्षा के लिए करोड़ों रुपए की धनराशि की योजनाएं बना रही है, साथ ही कई सामाजिक संगठन गायों की रक्षा के लिए सामने आ रहे हैं, तो फिर तारून इलाके में आए दिन चारे के अभाव में मर रही गायों का जिम्मेदार कौन है? Punjab Kesari Tv के लिए Faizabad से अभिषेक सावंत की रिपोर्ट।